व्यूअर्स, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकॉन को प्रेस करें जिससे मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। टीचर्स, प्रेरणा मिशन में कुल दस लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं, पाँच भाषा तथा पाँच गणित के लिए। आप सभी इसे ध्यानपूर्वक सुने और इसे लर्न कर लें। ये अक्सर पूछे जाएंगे। तो पहले पांच लक्ष्य भाषा से। मिशन प्रेरणा के लक्ष्य भाषा से कक्षा एक के लिए निर्धारित सूची में पांच शब्द सही पहचानना, कक्षा दो के लिए निर्धारित सूची में बीस शब्द प्रति मिनट पढ़ना, कक्षा तीन के लिए निर्धारित सूची या अनुच्छेद में तीस शब्द प्रति मिनट पढ़ना, कक्षा चार के लिए छोटे अनुच्छेद पढ़कर पचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों का हल कर सके, कक्षा पाँच के लिए बड़ा अनुच्छेद पढ़कर पचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों का हल कर सके। अब लक्ष्य गणित भाषा से। कक्षा एक के लिए बच्चा दिए गए सूची में पांच संख्या सही पहचान सके। कक्षा दो के लिए दिए गए इकाई के अंकों का जोड़ तथा घटाव कर सके। कक्षा तीन के लिए हासिल वाला जोड़ घटाव कर सके, दिए गए प्रश्नों में कम से कम पचहत्तर प्रतिशत। कक्षा चार के लिए दिए गए गुणा में कम से कम पचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों का हल कर सके। कक्षा पाँच के लिए दिए गए भाग के पचहत्तर प्रतिशत प्रश्नों का हल कर सके। अब हम कुछ मल्टीपल क्वेश्चन कर लेते हैं। प्रेरणा लक्ष्य किन विषयों के लिए बनाए गए हैं? भाषा के लिए, गणित के लिए, विज्ञान के लिए या भाषा तथा गणित के लिए? हाँ, भाषा तथा गणित के लिए। कक्षा एक से पाँच तक कितने प्रेरणा लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं? पाँच, सात, नौ या फिर दस? सही आंसर है दस। घड़ी देखकर समय बता देना किस कक्षा की दक्षता है, कक्षा एक, कक्षा दो, कक्षा तीन या फिर कक्षा चार। सही आंसर है कक्षा तीन। आधारशिला पुस्तिका में कुल कितने खंड हैं? पाँच, छः, सात या फिर आठ। सही आंसर है छः। ध्यानाकर्षण पुस्तिका में कुल कितने भाग हैं? चार, पाँच, छः या फिर सात। सही आंसर है चार। शिक्षण संग्रह में कुल कितने भाग हैं? पाँच, छः, सात या फिर आठ। सही आंसर है छः। शिक्षक डायरी के कुल कितने भाग होते हैं? चार, पाँच, छः या फिर सात? सही आंसर है पाँच। शिक्षण संग्रह में कुल कितने शिक्षण तकनीकी हैं? छः, बारह, सोलह या फिर अठारह? सही आंसर है अठारह। प्रेरणा लक्ष्य निर्धारित किया गया है कक्षा एक से पाँच के लिए, कक्षा एक से आठ के लिए, कक्षा छः से आठ के लिए या फिर कक्षा एक से दस के लिए। सही आंसर है कक्षा एक से आठ के लिए।
भाषा सीखने सिखाने का सही क्रम है। सही आंसर है L S R W, listen, speak, reading and writing. सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। Question number eleven, mission Prerna के अंतर्गत संपूर्ण प्रदेश को प्रेरक प्रदेश बनाने हेतु कितने चरण निर्धारित हैं? चार, छः, आठ, बारह। सही आंसर है छः। मिशन प्रेरणा के अंतर्गत संपूर्ण उत्तर प्रदेश को प्रेरक प्रदेश बनाने का लक्ष्य कब तक निर्धारित किया गया है? मार्च 2025, मार्च 2022, मार्च 2021, मार्च 2023। सही आंसर है मार्च 2022। सात आठ वाक्यों वाले संदेश पत्र लिखना दक्षता है कक्षा एक, कक्षा तीन, कक्षा चार या फिर कक्षा पाँच की। सही आंसर है कक्षा पाँच। बच्चा सम विषम संख्याओं की पहचान कर सकता है यह किस दक्षता है, किस कक्षा की दक्षता है ये? कक्षा दो, कक्षा तीन, कक्षा चार या फिर कक्षा पाँच? कक्षा तीन की। एआरपी का पूरा नाम क्या है? सही आंसर है फर्स्ट एकेडमिक रिसोर्स पर्सन।